किसी को हम लोग आने के लिए नहीं कह सकते हैं कोई अगर हमारे साथ जूड़ना चाहेगा नरेंद्र मोदी के नितुत को स्विकार करेगा एंडिये की सरकार को मजबूत बनाने का काम करेगा तो हम जो है से उसको सहर स्विकार करेंगे नमस्कार निच फोर नेशन देख रहे हैं आप में हूँ आपके साथ धीरत सिंग जेडियू संसदिये बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुष्वाहा क्या एक बार फिर से नितिस कुमार का साथ छोरेंगे ऐसा इसलिए क्योंकि पहले उन्होंने महागठ बंदन और लिए क्या बात होई पहले हैं उपेंद्र कुष्वाहाजी इंस में भरती है जानकारी मिला क्योंकी तभीद खराब है इंस में वह हैं तो इसनाते देखने चले उप्राने सहयोगी रहे हैं इंड्य गठवंधन में रहे हैं किंद्र सरकार में मंती रहे तो यह दाइत बनता था करतबे भी बनता था कि उपेंद्र कुस्वाहा जी की स्वास्त की जानकारी लेना इस नाते गये थे उनसे मिलने हमारे संबंध भी बेतर है अच्छे हैं और राजिती अपनी जगा होती है लेकिन ब्यक्तिगत संबंधों को निभाया जाता है उसके नाते मैं उनसे मिलने और उनके स्वास्त की जानकारी लेने इंस में गये थे लेकिन जिस तरीके से महागठवंधन के नेता महागठवंधन और आरजेडी के सुधाकर सिंग के खिलापनों ने कहा जेडियू को भी कमजोर बता है उसके बाद इस तरह की मुलाकात कहा जा रहा है कि आप बीजेपी के नेताओं का संदेश लेकर करके नहीं गये थे और मैंने पहले भी कहा कि उनकी स्वास्त की जानकारी लेने के लिए गये थे लेकिन इत और कई सारे जो हैसे विधायक कई सारे मंत्री नितीश कुमार के उपर जिस प्रकार की भासा का प्रियोग कर रहा है जिस प्रकार की बाते बोल रहे हैं उनके सम्मान के साथ ठेश पहुच रहा है और मुझे लगता है कि महा गठबंधन के अंदर में जिसका नित्रुत हो ज कुछ बोले कोई गत्पंदर का सहयोगी डल तो फिर जो हैसे वह नेटृत्त पर सवाल खड़ा हो जाता है तो इस नाति जो हैसे पाटी के अंदर से भी लग जो हैसे जदिव के अंदर से भी कई लोग जो हैसे उस पर सवाल खड़े किये कई लोगों ने जो हैसे उनके खिलाप बहुत सारी बाते बोली है उपेंदर कुस वहां तो अल्टीमेटम तक दे दिया कि 14 तक उस पर कुछ कारवाई करे नहीं तो फिर आगे विचार कर सकते हैं और उसके बाद उनको सोकावल नोटिस भी जारी हुआ है लेकिन उसके अलाबा मैं तो कराओं कि चंसेखर के सवाल पर जिस प्रकार से उन्होंने रामायन की दोहे को जिस प्रकार से उद्रन किया है गलत धर्म को मानने वाले लोग होते हैं और कळोरो कडोर हिंदू धर्म के लोग जिनकी आस्था रामायन के साथ जुड़ी है भगवान राम के साथ जुड़ी हुई है और उसके साथ जो हैu से इस प्रकार का खिलवार करना उसके आस्था पर चोट करना यह अपने आप में कर रहे हैं उनको समान नहीं मिल रहा है तो इसका भी जो हैसे आने वाले समयवे देख सकते हैं कि क्या-क्या जो है से परिश्थितियां बन सकती हैं क्या लगता है? लिए किसी को हम लोग आने के लिए नहीं कह सकते हैं? कोई अगर हमारे साथ जुड़ना चाहेगा नरेंद्र मोदी के नितुत को स्विकार करेगा एंडिये की सरकार को मजबूत बनाने का काम करेगा तो हम जो है से उसको सहर स्विकार करेंगे हमारी जो हैसे एक ही मनसा है भारत को सर्वुच्य सिखर पर पहुचाना भारत को उनत्ती के सर्वुच्य सिखर पर पहुचाना भारत को परम भैभा पर ले जाना भारत को सर्व सक्तिमान सर्व गुन संपन बनाना विस्व गुरू बनाना और वो विस्व गुरू नरेंद्र म से जो साथ मिलकर करकर के काम करेगा उसका हम जो है से स्वागत करेंगे आप कह रहे हैं महागटबंदन में युद चीरा हुआ तो लेकिन युद के नाते आप उनको सलाह देंगे कि एक रास्ता ये बचा हुआ इसमें आ सकते हैं आप लोग देखे हैं हम लोग वो कोई सधे जदिव संसदिय बोड के अद्यच है तो उनको कोई सलाह कौन दे सकता है वो खुद जो हैसे समदार व्यक्ति हैं खुद नीर्णय लेने वाले और चमताबान व्यक्ति हैं जब भी कुछी इस प्रकार का होगा तो स्वैम नीर्णय लेना जानते हैं